तो दोस्तों बात करने वाले हैं होंडा की एस पी ड्रम के कैश और finance के बारे में। तो दोस्तों अभी के समय में क्या इसका एक्स शोरूम प्राइस चल रहा है और इस बाइक को लेने पर कितना टैक्स आपको देना होगा और ये on road में आपको कितने की मिलने वाली है। दोस्तों अगर आप इसे finance पर लेना चाहते हैं तो कम से कम कितनी down payment पर आप इसे ले सकते हैं और मैंने इसमें ढाई साल का प्लान लिया है तो आपकी पर मंथ की किस्त कितने की बनती है और टोटल ब्याज आपको कितने का देना होगा। तो सभी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। बात करें बिजनौर के प्राइस की तो इसके एक्स शोरूम प्राइस है अस्सी हजार दो सौ अट्ठासी रुपए। दोस्तों आरटीओ अमाउंट आपको पे करना होगा आठ हजार अट्ठाईस रुपए का और इंश्योरेंस के आपके बनते हैं पाँच हजार नौ सौ छियासठ रुपए। तो सभी टैक्सेस को मिलाने के बाद आपके on road price बनते हैं चौरानवे हजार दो सौ बयासी रुपए। तो दोस्तों ये तो इसके कैश प्राइस की बात, तो चलिए बात कर लेते हैं इसके finance की। अगर आप कराते हैं इसकी down payment सात हजार एक सौ पच्चीस रुपए की तो आपका लोन अमाउंट निकल कर आएगा सतासी हजार एक सौ सत्तावन रुपए का। दोस्तों अगर आप इस लोन अमाउंट को ढाई साल यानी कि तीस महीने के लिए finance कराते हैं तो थर्टीन पॉइंट फोर का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाने पर आपकी पर मंथ की किस्त बनती है तीन हजार चार सौ पैंतीस रुपए की। दोस्तों इस लोन अमाउंट को ढाई साल के लिए finance कराने पर आपका टोटल ब्याज बनता है पंद्रह हजार आठ सौ चौरानवे रुपए का। तो down payment और सभी किस्त को पे करने के बाद आपका टोटल अमाउंट बनता है एक लाख दस हजार एक सौ छिहत्तर रुपए का। दोस्तों अगर आप भी किसी गाड़ी की finance की जानकारी चाहते हैं किसी भी down payment पर या किसी भी जगह के, तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। मैं आपकी कमेंट का जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ।